हेलो गाइज वेल्कम बैक टू मैं चानल और आज बात करेंगे घरबूजे के बीजे को किस तरीके से लगाना है तो यहां पर आप देख सकते हैं मेरे हाथ में घरबूजे की बहुत ही हेल्दी सैपलिंग है इसी गंबले के अंदर मैंने काफी सारे और तरीके के बीच पौद आपनी जो स्टीट स्टार्टिंग पॉर्ट है उसके आप देख सकते हैं इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है इस वीडियो में बात करूं हुए घरबूजे के जो सैपलिंग है उसके बारे में तो आज ट्रांस्प्रांट करना है इस पड़े से गंबले क होनी चाहिए क्योंकि घरबूजे का जो पॉदा होता है वह हैवी फीडर होता है आपको 20% तक मैनियोर होनी चाहिए इसके अंदर 20% कोको पीट होना चाहिए और बाकी गार्डन सॉल शुरू में इतना ही बाद में आपको रेगुलेंट डवल के टाइम में मैंनियोर डालनी इतना बड़े गमले के अंदर आपका पौदा बहुत अच्छे से बनेगा इससे चुटा कर आप गमला लेगे तो आपको बहुत दिक्कत होएगी क्योंकि उसके अंदर आपके जो फूट्स होंगे अच्छे से डवलक नहीं होंगे तो अब मैंने अपने जो सापलिंग सी उ इसके लिए आपको सबसे बहतरीन पय जो है वो है स्टिक्स जो नारियल की जाडू होती है उनकी आप sticks को बराबर हिस्सों में थोड़के इस तरीके से लगा सकते हैं मैंने दो sticks की मदद से इस sapling को support दिया है क्योंकि इस समय यह काफी week हो जाती है transplant करते हैं जब तो उनको support की बहुत जरूत होती है तो इस समय support दे रखा है मैंने इने और अब आगे इनकी growth इसी के उपर होईगी आगे मैंस के अंदर पूरा mash में लगाऊंगी वो सब वीडियो आपको आगे मैं share कर दूँगी इसके जो भी updates है अभी फिलाल आपको कुछ बातों का जान रखना है कि मिट्टी जो होनी चाहिए जब आप transplant करते हैं वो moist मिट्टी हो तभी करें सूखी मिट्टी के अंदर करेंगे तो आपके प्लांट के मलने के chance जो है वो 60-70% हो जाते हैं इसकी वज़े से और दूसरी बात है support देना आपको transplant करने का अपने पौदे को support देना है और उसके अंदर पानी की मातरा भी काफी रखने है बिल्कुल उसको गीला कर दीजे इतना अच्छे से मिट्टी को है ना और फिर आप देखिए कि इतना अच्छा दुझा मिलता है यहां इस सेपलिंग आपको दिखरी होंगी थोड़ी सी मुर्जा गई है लेकिन अभी एक दो दिन के अंदर यह वापस अपनी जड़ों को मजबूती से खड़ा कर लेंगी और अपने आपको वापस से strongly खड़ा कर लेंगी तो उसके अंदर कोई बात नहीं है बस इनको shade व हो आपको अपको बात कर लेंगी